चलिए आज रसम बड़ा को बनाते हैं, रसम बड़ा एक लोप्रिय दक्षिन भारती नास्ता है, जो गरम रसम के साथ परोसा जाता है, तो चलिए बनाना शुरू करते हैं, रसम बड़ा, इसके लिए मैंने एक कप उरत दाल को लिया है, और इसमें पानी डाल कर इसे 6-7 और इसमें चाहें तो आप चोटा प्याज भी डाल सकती हैं, यह ऑप्सनल है, और यह मैंने डाल दिया है, लेकिन प्याज डालने से सुआद और अच्छा आता है, और इसे मैंने कटोरी में इस प्रकार से मसालों को निकाल लिया है पुरत दाल फूल चुका है हमारा और अब इसके पानी को निकाल कर इसे हमें पीस लेना है, ध्यान रहे कि दाल में आप ज्यादा पानी ना डाले क्योंकि इसे यह हमारा बढ़ा जहो ठीक नहीं पनेगा देखिए इस प्रकार से कंसिस्टेंसी रहनी चाहिए और अब इसमें मैंने आधी छोटी चमच काली मिर्च, आधी छोटी चमच जीरा, आधी छोटी चमच अद्रक और हींग डाला है मैंने हरी मिर्च को डाला है और हरा धनिया डाल दिया है और इन सबी समागरियों को अच्छे से हमें फेट लेना है जितना फेटेंगी आपका बड़ा जो है उतना ही हलका बनेगा बहुत ही अच्छा बड़ा बनकर आपका तैयार होगा लगतार चलाईए इसे और ये देखिए और दाल मैंने रसम के लिया है आधा काप मैंने रहर का दाल लिया है इसमें नमक और हल्दी डाल कर इस दाल को हमें पका लेना है और एक कड़ाई में मैंने दो बड़ा चम्मच सर्सो का तेल लिया है इसमें एक चोटी चम्मच सर्सो मैंने डाला है काला वाला और दो सुखी लाल मिर्च और कुछ करी के पत्तो को डाल दिया है और अब इसमें ये जो हमारा मसाला जो था पिसा हुआ उसे मैंने डाल दिया ह और इसे लगतार चलाते हुए इसे बिल्कुल golden brown इसे हमें fry कर लेना है फ्राई हो चुका है और इसमें एक चोटी चमच धनिया आधी चोटी चमच जीरा और ये मैंने सांबर मसाला एक चोटी चमच डाला है और इसे भी हलका सा हमें fry कर लेना है ये देखिए ये fry हो चुका है और इसमें मैंने कद्दुकस किया हुआ लगभग पाउना कप टमाटर को डाला है इसे मैंने कद्दुकस किया है और अब मैं इसमें 1 फोर्थ कप के लगभग इमली को डाल दूगी ये देखिए ये इमली का पेश्ट डाला है मैंने, आप जितना खट्टा चाहती हैं उसी हिसाब से इमली को डाले, एक चोटी चमच लाल मिर्च, एक चोटी चमच कश्मीरी लाल मिर्च, एक चोटी चमच हल्दी को डाल कर अच्छे से मिला लेना है, ये देखिए रसम का कितना अच्छा कलर आया है, द और अब मैं इसमें यह जो हमारा दाल है यह पक चुका है इसे मैंने इसमें डाल दिया है और दाल और यह जो हमारा मसाला है उसे अच्छे से मिला लेना है ताकि यह एक सार हो जाए बिलकुल और ढग कर इसे 5-7 मिनट पकाऊंगी और यह देखे यह जो हमारा बड़ा का बैट इसे पीड से एक बार अच्छे से प्रेट लेगे, ये बिल्कुल फिट चुका है, अब चेक कर लेते हैं, ये देखिये मैंने पानी में डाला, ये बिल्कुल ऊपर आ चुका है इसका मतलब ये परफेक्ट, ये जो है हमारा फिट चुका है, और एक किकर बड़ो को तल लेगे मैंने सरसों का तेल लिया है आप चाहे तो कोई साभी तेल इस्तमाल कर सकती है और जिस साइज का चाहे आप उस साइज का बड़ा बना ले और बड़ी सावधानी से ये देखे इसे पलट लेंगे ताकि बड़ा जो हमारा है वो तूटे नहीं देखे कितना अच्छा हमारा बड़ा जो है फूला है बहुत ही अच्छा बहुत ही पर्फेक्ट बड़ा बनकर तयार हुआ है दोस्तों ये दक्षीन भारत के राजस्थान महराष्ट करनाटक तमिलनाडू और आंधर प्रदेश में रसम बड़ा को बहुत पसंद किया जाता ह लेकिन उत्तर भारत में भी लोग इसे बड़े चाव से खाते हैं ये देखे ये बिल्कुल गोल्डन ब्राउन हो चुका है और बड़ो को मैं एक प्लेट में निकाल लेती हूँ आप चाहे तो बड़ो को इस तरह भी खा सकती है बहुत ही टेस्टी लगता है और बाकी का ब बैटर बचा है उसका भी मैं बड़ा तल लेती हूँ ये देखे फिर से ये कितना अच्छा फूल गया है और चमच की सहायता से मैंने इसे पलटा है ताकि ये टूटे नहीं तो ये हमारा बड़ा जो है वो बनकर बिल्कुल तयार हो चुका है और ये देखे इधर रसम भी ह हमारा बन चुका है पांस से साथ मिनट में ये बिल्कुल ये अच्छे से पक चुका है और अब मैं इसे एक बड़े प्याले में निकाल लेती हूँ ये देखे और एक एक कर हमें बड़ो को डाल देना है सभी बड़ो को एक एक कर डाल दूँगी तो दोस्तों ये बहुत चटपटा सा ये जो रेसेपी है रसम बड़ा आप इसे जरूर ट्राई करें और हमें बताएं कि आपको ये कैसा लगा यदि आपको अच्छा लगे तो प्लीज हमारे चैनल को लाइक करें शेयर करें सब्स